हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम एक और नया कंसेप्ट लेकर आए हैं Financial accounting assumptions. जैसे कि हमने लास्ट वीडियो में हमने एक चार्ट देखा था, that is classification of accounting principles. उसमें हमने समझा था कि उसमें फर्स्ट टाइप थी जो हमारी वो थी Fundamental Accounting Assumptions. तो ये होती क्या है और इसकी जो टाइप्स हैं हम उसके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। तो ये Accounting Assumptions क्या होती हैं, देखो हमें पता है जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स होती हैं are prepared on the certain assumptions. देखो अजम्पशंस वर्ड से पता चल रहा है, अजम्पशंस मीन्स वो चीज़ें जिसको एज्यूम किया जाए। Business में उनको एज्यूम किया जाता है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स या उनका Business जो है इन अजम्पशंस के बेसिस पर है। इनको शो करने की ज़रूरत नहीं होती हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में, neither disclosed nor required to disclose, nor required to disclose. तो ये वो चीज़ें होती हैं जिनको एज्यूम करके चला जाता है कि ये तो होंगी ही Business में, ठीक है। तो इनको डिस्क्लोज करने की स्पेशली ज़रूरत नहीं होती क्योंकि ये बनाने वाला और देखने वाला दोनों को अज्यूम होता है कि ये इतनी अजम्पशन के बेसिस पे जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं वो बनी हुई हैं, इसीलिए इन्हें कहा जाता है Fundamental Accounting Assumptions. तो बेसिक अजम्पशंस हैं जिनको मानकर ही चला जाता है, ठीक है। तो जो हमारा इंस्टीट्यूट है, Institute of Chartered Accountant of India और आई ए एस बी है जो, that is International Accounting Standard Board, उन्होंने Accounting स्टैंडर्ड्स और इंटरनेशनल Accounting स्टैंडर्ड्स के थ्रू हमें कुछ थ्री Fundamental Accounting Assumptions दिए हैं। कितने दिए हैं? थ्री Fundamental Accounting Assumptions. तो वो कौन कौन से हैं? Going concern, Consistency and Accrual. तो ये तीन जो हैं वो हमारे Fundamental Accounting Assumptions हैं। इनको डिटेल में हम पढ़ेंगे। तो पहले हम देख लेंगे कि Fundamental Accounting Assumptions क्या होती हैं। तो अजम्पशंस वो होती हैं जिन्हें एज्यूम करके चला जाता है कि जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है या जो Business है वो इनके इन्हीं तीन चीज़ों पर बेस्ड है, इन्हीं तीन चीज़ों को फॉलो किया जा रहा है। अगर इन तीन चीज़ों को Business में फॉलो नहीं किया जा रहा तो हाँ, वो फैक्ट फिर आपको शो करना पड़ेगा फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में, आपको डिस्क्लोज करना पड़ेगा कि हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं जो वो इन पे बेस्ड नहीं है। क्लियर? यानी कि अगर तो फाइनेंशियल अजम्पशंस हैं जो वो इन्हीं अजम्पशंस पर बना हुआ है आपका, तो आपको डिस्क्लोज करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप फॉलो नहीं कर रहे हो उसको तो फिर आपको डिस्क्लोज करना पड़ेगा इन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। तो ये थी हमारी Fundamental Accounting Assumptions जिनको आई सी ए आई और आई ए एस बी ने हमें प्रोवाइड किया है थ्रू Accounting स्टैंडर्ड्स और इंटरनेशनल Accounting स्टैंडर्ड्स के थ्रू, ठीक है। इन पर बेस्ड होती हैं सभी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स और सभी Business. लेकिन अगर आपके Business में इन तीनों चीज़ों पर बेस्ड नहीं है तो ये अजम्पशंस आपको फॉलो नहीं कर रहा आपका Business, तो फिर आपको अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के में इनको स्पेशली शो करना पड़ेगा। क्लियर? तो अब देखते हैं हम आगे कि ये तीनों क्या क्या है, एक एक करके इनको डिटेल में पढ़ेंगे। First of all going concern.
अब हम देखेंगे Going concern assumptions. तो Going concern अजम्पशन क्या होता है? देखो पहले तो इसके जो वर्ड है उसी से आप समझिए। गोइंग मतलब जो चलता जा रहा हो, कंसर्न मतलब होता है Business. देखिए जैसे हम Business वर्ड यूज़ करते हैं जो को आपको इजीली समझ में आता है कि Business मतलब क्या, जैसे आपकी शॉप है, अगर कुछ और आपकी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं तो वो आपका Business हो गया, या फिर आपको कंपनी भी इजीली समझ में आ जाती है कि कंपनी आपने जनरली ये वर्ड सुना होता है। तो ऐसे कुछ और वर्ड्स हैं जिनका मतलब Business ही होता है। For example organisation, enterprise, concern, entity. तो ये कुछ वर्ड्स हैं जिनका मतलब होता है कि आपका Business. तो Going concern का मतलब क्या हो गया? Going concern मतलब वो Business जो चल रहा है, गोइंग जो चलने जा रहा है वो अजम्पशन। That means इसमें क्या होता है, हम ये अज्यूम करके चलते हैं कि जो आपने Business शुरू किया है तो वो क्या है, वो चलते रहेगा फॉर अ लॉन्ग टर्म के लिए, आपने बंद करने के लिए नहीं खोला है। देखो accounting assumes that the business will continue to exist and carry on its operations for a very long time. तो कंटिन्यू टू एग्जिस्ट का मतलब यही है कि ये माना जाता है कि वो कंटिन्यू करेगा फॉर अ लॉन्ग पीरियड के लिए, वेरी लॉन्ग पीरियड के लिए, यानी कि वो अपने जो Business है, अपने ऑपरेशंस है वो करता जाएगा। तो यही इसकी अजम्पशंस हैं। Unless there is a good evidence to its contrary. तो मतलब जब तक कि आप यहाँ पर एविडेंसेस ना हो हमारे पास कि ये जो Business है वो आगे जाके बंद होने वाला है, या फिर इस पर्पस से ही ना वो ओपन किया जाए कि वो चलेगा। फॉर एग्जांपल देखो ऐसे भी कुछ Business होते हैं, फॉर एग्जांपल दो लोगों ने पार्टनरशिप कर ली, ठीक है, दोनों ने हाथ मिलाया और सोचा कि चलो हम Business करेंगे, कोई एक प्रोजेक्ट पकड़ लिया, तो उन्होंने कहा कि हम इस प्रोजेक्ट के लिए दोनों एक साथ काम करेंगे। अब जब वो प्रोजेक्ट खत्म हो जाएगा उनकी पार्टनरशिप भी खत्म हो जाएगी। That means वो प्री डिसाइडेड था कि उन दोनों का जो Business चलने वाला है, जो ओपन हुआ है, दोनों की पार्टनरशिप जो चली है वो एक प्रोजेक्ट के लिए चली थी। जैसे ही प्रोजेक्ट कंप्लीट हुआ तो उनके पार्टनरशिप भी कंप्लीट हो गई। तो वो कंडीशनल थी, उनका Business जो था वो कंडीशनल था, तो वो हमें पता है कि वो आगे जाके बंद हो जाएगा, ठीक है, ख़त्म हो जाएगा। तो अभी हम क्या कह रहे हैं, Going concern अजम्पशन क्या है कि अगर कोई भी Business, कोई भी कंपनी अपना शुरू करता है Business, तो वो अज्यूम करके चलता है कि वो Going concern है, that means वो चलेगा, कंटिन्यू करेगा। लेकिन अगर उनका Business कुछ ऐसा है कि वो बंद होने वाला है और वो प्री डिसाइडेड है कि वो आगे जाके बंद हो जाएगा, तो वो उन्हें अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट में डिस्क्लोज करनी पड़ेगी वो बात कि हमारा जो Business है वो ऐसे ऐसे है, इस कंडीशन पर है, जैसे ये कंडीशन कंप्लीट होगी हमारा Business जो है वो बंद हो जाएगा, ताकि वो जो फंडामेंटल अजम्पशन है वो आप वो अज्यूम ना करें। तो Going concern अजम्पशन जब तक डिस्क्लोज नहीं किया जाता तब तक यही माना जाता है कि जो Business है वो गोइंग होगा, यानी कि वो चलेगा, will continue to exist and carry on its operations for a very long time. अब हम जब मानते हैं कि आपका Business जो है वो लंबे समय तक चलेगा, यानी कि वो Going concern है, ऐसा नहीं है कि आपने बंद करने के लिए उसको ओपन किया है, तो ऐसा मानने पे हम क्या करते हैं, ऐसी क्या चीज़ें हैं कि अगर हमने कह दिया कि Going concern है तो क्या करेंगे हम, क्या मानेंगे। तो इसमें क्या होगा, दो चीज़ें हैं। The entity is not expected to liquidate in the next twelve months. That means पहले तो इसमें वर्ड आ रहा है लिक्विडेट। लिक्विडेट का मतलब होता है कंपनी का बंद हो जाना। तो इसमें अगर आप वर्ड का Meaning समझें, इसमें लिटरली वर्ड का Meaning हम समझे इसमें, तो ये क्या है कि देखो लिक्विडेट मतलब होना, अगर आप देखें लिक्विड, लिक्विड का मतलब क्या होता है, जब सॉलिड चीज़ होती है अगर वो लिक्विड हो जाती है दैट मीन्स वो, अ, लिक्विड फॉर्म में चेंज हो जाती है, ठीक है। जैसे हमने आइस ले ले तो आइस का अगर लिक्विड हो जाएगी तो वो वाटर बन जाएगी, राइट। तो वही है कि कन्वर्ट हो जाना। लिक्विड का मतलब क्या होता है कि Business है जो सॉलिड फॉर्म में, हमारे सॉलिड फॉर्म में हमारे फर्नीचर्स हैं, हमारी, अ, मशीनरी है, Business बिल्डिंग है, सब चल रहा है, स्टॉक है, काफ़ी कुछ है। तो लिक्विडेट होने का मतलब यह है कि उसको कैश में कन्वर्ट कर देना, यानी कि उसको सेल कर देना, उसको बंद कर देना और उसके बदले पैसे जो हैं वो कन्वर्ट कर लेना। तो लिक्विडेट का मतलब होता है Business को बंद कर देना। The entity is not expected to liquidate, जो Business जो एंटिटी आपकी है उसको हम नहीं मानते कि वो बंद होगी इन नेक्स्ट ट्वेल्व मंथ्स, कम से कम एक साल में तो डेफिनेटली वो नहीं बंद होने वाली। तो ये मानकर चला जाता है Going concern में। दूसरा, to provide the true picture of profits the valuation of assets and liabilities should be realistic. तो ये माना जाता है कि एसेट और लाइबिलिटीज़ जो हैं वो सही चीज़ों पर सही अमाउंट पर रिकॉर्ड की होगी ताकि हमें ट्रू पिक्चर ऑफ प्रॉफिट्स हैं जो वो पता चल सके। तो Going concern के अंदर ये दो अजम्पशंस हम मानते हैं कि एक तो हम ये मानते हैं कि एटलीस्ट नेक्स्ट ट्वेल्व मंथ्स तक ये Business बंद नहीं होने वाला और इसकी जो true pictures of profit show करेगा और उसके लिए एसेट्स और लाइबिलिटीज़ जो है वो रियलिस्टिक अमाउंट पर उन्होंने शो किए गए होंगे। आगे हम और देखते हैं कि इसकी इम्प्लीकेशंस क्या हैं, यानी कि Going concern होने पर अगर हम मानते हैं कि ये Going concern है तो और क्या-क्या चीज़ें होती हैं। चलिए अब हम समझते हैं इम्प्लीकेशंस के बारे में। Going concern के इम्प्लीकेशंस क्या हैं। जब भी ये अज्यूम किया जाता है, जबकि क्या हर वक्त हर बार यही अज्यूम किया जाता है कि जो Business है वो Going concern है अनलेस कि वो शो ना किया गया हो कि ये Going concern नहीं है। तो अगर हम ये मानकर चलते हैं कि Going concern assumptions apply हो रही हैं तो क्या होता है, तो Business के जो एसेट्स हैं वो क्लासीफाई किया जाता है in current assets and non current asset के बेसिस पे। लाइबिलिटीज़ को भी क्लासीफाई, क्लासीफाई किया जाता है current liabilities and non current liabilities के बेसिस पर। एंड एसेट्स जो हैं वो किस पे शो किए जाते हैं, हिस्टोरिकल कॉस्ट पे, यानी कि बुक वैल्यू पे। हिस्टोरिकल कॉस्ट कौन सी होती है, वो वैल्यू जब हमने एसेट को परचेज किया था, हमने खरीदा था एसेट को, तो तब उसकी वैल्यू जो थी वो होती है उसकी बुक वैल्यू और हिस्टोरिकल कॉस्ट, ना कि आज उसकी वैल्यू कितनी है मार्केट में। हम वो वैल्यू नहीं रिकॉर्ड करते, हम क्या करते हैं, जिस, जिस प्राइस पर हमने उसको ख़रीदा था, चाहे वो पाँच साल पहले ख़रीदा हो, दो साल पहले ख़रीदा हो, जब भी ख़रीदा हो, तो उस वैल्यू पर हम एसेट्स को, सभी एसेट्स को अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में रिकॉर्ड करते हैं। क्योंकि हम ये मानकर चलते हैं कि हमारा Business कौन सा आज बंद होने वाला है या कल बंद होने वाला है जो हम उसको मार्केट प्राइस पर रिकॉर्ड करें, तो हमारा Business तो चलने वाला है, इसीलिए हम उसी वैल्यू पर रिकॉर्ड करते हैं जिस वैल्यू पे हमने उसको ख़रीदा था। इसी तरह जो लाइबिलिटीज़ हैं वो किस पे शो की जाती हैं, at the value which actually owes. That means जितनी लाइबिलिटीज़ हमने, जितने पैसे हमने जब लाइबिलिटी बनाई थी हमारी, तब हमारे कितने पैसे हमने लिए थे उधार, हम उस पे रिकॉर्ड करते हैं, ना कि उस वैल्यू पे जो कि हमें आगे आने वाले Time पे पे करना होगा। तो ये भी है कि इस तरह से हिस्टोरिकल कॉस्ट ही हो गई ये भी, यानी कि कितना पैसा हमने उधार लिया था हम उसी पे करते हैं। तो Time से क्या होता है, वैल्यू की जो, अ, मनी की वैल्यू है वो क्या होती है, Time पे उसका इफेक्ट पड़ता है। फॉर एग्जांपल जब हमने उधार लिया था तो हंड्रेड रुपीज़ का लिया था, आज अगर हमने वही हंड्रेड रुपीज़ वापस करने हो तो उसकी वैल्यू कम हो जाएगी ना। तो अगर हमने वही उतने ही सौ रुपये की चीज़ सौ रुपये वापस करने होंगे तो उसमें थोड़ा इंटरेस्ट ऐड हो जाएगा, तो होप सो हमें वन हंड्रेड टेन रुपीज़ वापस करने पड़े। तो हम बुक में वो हमारी जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है हम वन हंड्रेड टेन नहीं शो करेंगे, हम हंड्रेड ही शो करेंगे। हालांकि पे करने के Time पे हमें चाहे वन हंड्रेड टेन पे करने पड़े, पर फिर भी हम शो किस पे करेंगे, हंड्रेड रुपीज़ पे। क्यों? क्योंकि हमारा Going concern है और हम सब कुछ जो है वो हिस्टोरिकल कॉस्ट पे रिकॉर्ड करते हैं। ऐसे ही प्रीपेड एक्सपेंसेस जो हैं हमारे वो रिकॉग्नाइज किए जाते हैं एज एसेट्स। अब प्रीपेड एक्सपेंसेस क्या होते हैं, हमने पढ़ा था एक्सपेंसेस वो होते हैं जो गुड्स और सर्विसेज हम यूज़ कर चुके हैं, उनकी जब कॉस्ट पे करते हैं हम उनको एक्सपेंसेस कहते हैं। अब प्रीपेड एक्सपेंसेस का मतलब जो पहले ही पे कर दिए जाएं, that means उनकी जो सर्विसेज हैं, उनकी जो गुड्स हैं हम फ्यूचर में आने वाले Time पे यूज़ करने वाले हैं, लेकिन उनकी जो पेमेंट है वो हमने आज ही पे कर दी, तो उसको भी हम एसेट आज ही रिकॉर्ड कर लेते हैं। क्यों? क्योंकि हमारा Business जो चलने वाला है और आगे हम उनको यूज़ डेफिनेटली करने वाले हैं, तो पेमेंट आज कर दी तो हम उसको रिकॉर्ड कर लेंगे। तो ये है कुछ इंप्लीकेशंस जब भी हम Going concern assume करते हैं, यानी कि हमेशा हम Going concern ही अज्यूम करेंगे और ऐसे ही सब चीज़ें रिकॉर्ड करेंगे, हिस्टोरिकल वैल्यू पर, लायबिलिटीज़ को भी एट वैल्यू विच एक्चुअली ओज पर और प्री प्रीपेड एक्सपेंसेस को भी हम एसेट की तरह रिकॉर्ड कर लेंगे। ठीक है, तो ये सब चीज़ें हम करेंगे। लेकिन अगर हमारा Business Going concern नहीं है और हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट में ये डिस्क्लोज करते हैं कि हम Going concern assumptions को एज्यूम करके नहीं चल रहे, तो फिर क्या होगा, फिर हमारा गोन कंसर्न बनेगा। Going concern नहीं होगा, हमारा क्या होगा, गोन कंसर्न। That means वो वो Business जो बंद होने वाला है। तो जब हमें पता है कि आने वाले Time पे आज या कल हमारा Business जो है वो बंद होने वाला है, तो हम एसेट्स और लायबिलिटीज़ को जो है वो हिस्टोरिकल कॉस्ट पर नहीं, नेट रियलाइजेबल कॉस्ट पर शो करते हैं। अब नेट रियलाइजेबल वैल्यू कौन सी होती है, देखो रियलाइजेबल मतलब जो रिलीज होने वाली हो, that means आज अगर हम हमारा, हमारा एसेट जो है वो मार्केट में बेचने जाए तो आज उसकी वैल्यू कितनी है, ठीक है, तो वो जो है उसके बदले हमें कितने पैसे आज मिलने वाले हैं, तो हम उस वैल्यू पे उसको नोट करेंगे। इसी तरह लायबिलिटीज़ जो है आज हम अगर पे करने जाएं तो हमें कितने पैसे पे करने पड़ेंगे, उस वैल्यू पे हम अपनी लायबिलिटीज़ को शो करेंगे। तो यस, गोन कंसर्न अगर होगा तो वो फैक्ट हमें डिस्क्लोज करना पड़ेगा फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में, लेकिन अगर Going concern होगा जो कि हमारी फंडामेंटल अजम्पशन है तो वो अज्यूम करके चलते हैं, हम उसको डिस्क्लोज करने की ज़रूरत नहीं है। और जब भी अजम्पशन ये मानी जाती है Going concern, assets और लायबिलिटीज हिस्टोरिकल वैल्यू पे शो होंगे, prepaid expenses as a asset हम रिकॉग्नाइज कर लेंगे और एसेट्स और लायबिलिटीज को हम करंट और नॉन करंट के बेसिस पे क्लासीफाई करेंगे। तो ये तो थी हमारी first assumption, that is Going concern assumption. Second assumption है तो इसमें क्या होता है, Consistency असम्पशन दैट मीन्स हमारे Business में यूनिफॉर्मिटी होगी। यूनिफॉर्म मतलब जो भी एक चीज़ पहले फॉलो कर ली हमने Business फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में, तो वो हमें पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, पूरे ईयर में और नेक्स्ट ईयर में भी हमें वही चीज़ दिखाई देगी, यानी कि यूनिफॉर्मिटी हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में होगी। अब ये कैसे होगी हम इसके बारे में पढ़ते हैं। फर्स्ट देखो, one particular method of calculation और रिकॉर्डिंग। दैट मीन्स किसी भी चीज़ को हमें कैलकुलेट करना है या फिर रिकॉर्ड करना है, उसको कैलकुलेट करने का जो मेथड हमने आज अप्लाई किया है, एक बार चूज़ कर लिया जो हमने फंडामेंटल, अ, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में, तो वही नेक्स्ट ईयर की मेथड में भी हम अप्लाई करने वाले हैं और आने वाले सब, अ, ईयर्स में हम ऐसे ही करने वाले हैं। अब इसमें क्या होता है, फॉर एग्जांपल डेप्रिसिएशन। अगर आप डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करने के लिए एक मेथड आप चूज़ कर लेते हो कि हम इस मेथड के साथ हमारी डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करेंगे या इस इस मेथड से हम, अ, हम हमारी इन्वेंट्रीज कैलकुलेट करेंगे, इस, इस प्राइस पर हमें रिकॉर्ड करना है, इस मेथड से हम उसको रिकॉर्ड करेंगे, तो वो सभी जब हमने एक बार चूज़ कर लिया तो हर बार हम वही मेथड यूज़ करेंगे। तो इसे कहते हैं यूनिफॉर्मिटी और Consistency. तो one decided then should follow the same for all subsequent year. जैसे भी हमने डिसाइड कर लिया तो सब्सिक्वेंट इवेंट्स में हम उसको वही फॉलो करने वाले हैं। ये तो हो गया हमारी फर्स्ट अजम्पशन या first point in the Consistency assumption. तो सेकंड क्या हो जाएगा हमारा, transactions in a given category must be treated consistently from one accounting period to the next. अब इसका मतलब क्या है, देखो उसने बोला transaction in a given category, यानी कि एक कैटेगरी के अंदर जो भी ट्रांजैक्शंस आती हैं उनको जिस तरह से एक बार ट्रीट कर लिया, आने वाले सभी Accounting पीरियड में हम उसको वैसे ही ट्रीट करेंगे। ठीक है, जिस एक कैटेगरी, क्योंकि कैटेगरी सेम है, उसके अंदर जितनी भी ट्रांजैक्शंस आती हैं उनको हम एक ही तरह से ट्रीट करेंगे हर बार, ताकि उनकी ट्रीटमेंट में भी जो है वो Consistency आ सके। देखिए, एक तो हमने कैलकुलेशन और रिकॉर्डिंग के जो हमारे मेथड्स हैं उनमें Consistency हमने पढ़ी, ठीक है। दूसरा हमने पढ़ा कि एक ही कैटेगरी के जो ट्रांजैक्शंस हैं उनके जो मेथड्स हैं, उनको ट्रीट करने के जो मेथड्स हैं उनको, उनकी Consistency के बारे में हमने पढ़ा। और इसमें एक पॉइंट कह रहा है कि treatment of transactions of different category can be different. Yes, देखो एक ही कैटेगरी के अंदर जो ट्रांजैक्शंस हैं उनका ट्रीटमेंट सेम होना चाहिए, इसी तरह दूसरी कैटेगरी के अंदर जो ट्रांजैक्शंस हैं उनका जो मेथड है वो सेम होना चाहिए, लेकिन उन दोनों का, दो कैटेगरीज का जो डिफरेंट कैटेगरीज हैं उनका आपस में जो ट्रीटमेंट है वो अलग-अलग हो सकता है। फॉर एग्जांपल डेप्रिसिएशन एक तरह है और इन्वेंट्री एक तरह है। अगर आप डेप्रिसिएशन एक मेथड से कैलकुलेट करते हो और इन्वेंट्री अलग मेथड से कैलकुलेट करते हो, या फिर इसी तरह कुछ और चीज़ है और उसको अलग मेथड से कैलकुलेट कर सकते हो, तो वो अलग-अलग आप कर सकते हो। लेकिन जब आप इन्वेंट्री के लिए एक मेथड आपने चूज़ कर लिया तो इन्वेंट्री से रिलेटेड जितनी ट्रांजैक्शंस होंगी आप उसी ही मेथड से उसको ट्रीट करेंगे। तो ये है Consistency असम्पशन। इसके अंदर ये पॉइंट्स देखते हैं।
देखो एग्जाम्पल यहाँ पर दे रखी है, नॉन करंट एसेट्स जितने भी हैं, फॉर एग्जांपल हमने चूज़ कर लिया कि हम उसको ऑन कॉस्ट जो है वो हम रिकॉर्ड करेंगे। कॉस्ट मतलब जितनी उसकी कॉस्ट हमें पड़ी, हमने जितने भी पैसे देकर नॉन करंट एसेट्स जो हैं वो खरीदे, तो हम उस पर उसको रिकॉर्ड करेंगे। लेकिन जो इन्वेंट्री है उसके लिए हमने क्या सोचा, कॉस्ट और M R P whichever is less. So देखो विच एवर इज़ लेस का मतलब क्या होता है, मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है डब्ल्यू ई एल, इसका मतलब होता है विच एवर इज़ लेस। इसका मतलब होता है कॉस्ट, यानी कि कितनी हमें, कितने प्राइस पर हम इन्वेंट्रीज को खरीद कर लेकर आए। इन्वेंट्रीज होती है हमारी स्टॉक गुड्स, ठीक है, और एम आर पी मार्केट प्राइस होता है। तो हमें उसको कॉस्ट पर शो करना है या मार्केट प्राइस पर शो करना है। कॉस्ट मतलब हिस्टोरिकल कॉस्ट, मतलब जितने प्राइस पर हम उसको खरीद कर लेकर आए, लेकिन हो सकता है आज मार्केट में उसका प्राइस कम या ज़्यादा हो गया हो, तो हम इन दोनों में कौन से प्राइस पर शो करेंगे। तो हमने ये मेथड अपना लिया कि कॉस्ट और एम आर पी में जो भी कम होगा प्राइस, विच एवर इज़ लोअर, हम उस पर अपनी इन्वेंट्रीज को रिकॉर्ड करेंगे। तो अब आने वाले हर फाइनेंशियल स्टेटमेंट, हर फाइनेंशियल ईयर में, Accounting ईयर में हम क्या करेंगे, इन्वेंट्रीज को इसी मेथड के साथ रिकॉर्ड करेंगे। तो इससे हमारी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में क्या आ जाती है, Consistency और यूनिफॉर्मिटी। अब आपको पता है कि ये ज़रूरी क्यों है अजम्पशन, क्योंकि इससे क्या होता है कि हमारे जो, अ, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं अलग-अलग Accounting पीरियड के, तो उससे क्या होता है वो कंपेयरेबल होते हैं, यूनिफॉर्मिटी डिसिप्लिन आता है, ठीक है। तो इससे क्या होता है, अगर हम कंपेयर कर पाएंगे तो हम हमारे डिसीजंस अच्छे से ले पाएंगे, कि हम कह पाएंगे कि पिछले फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में हमारी इन्वेंट्रीज इतनी थी, इस बार इतनी है, तो हम उसको कंपेयर करके अपना कम ज़्यादा प्रॉफिट लॉस जो है वो कैलकुलेट कर सकते हैं। लेकिन अगर हमारा मेथड डिफरेंट होगा तो हम कंपेयर ही नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इस बार कुछ और मेथड था, अगली बार कुछ और मेथड है, तो हम नहीं पता कर पाएंगे कि असल में प्रॉफिट हुआ, लॉस हुआ, कम हुआ या ज़्यादा हुआ। तो इस तरह से हमारी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में प्रॉब्लम आ जाएगी और, अ, इनकंसिस्टेंसी होने, इनकंसिस्टेंसी होने से हमारे जो हमने पिछली बार देखा था लास्ट वीडियो में क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, वो विश्वास करने योग्य नहीं रहती, अनरिलायबल बन जाती हैं, इनकम्पेरेबल बन जाती हैं, ठीक है। इससे क्या होता है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में बायसनेस आ जाती है, तो ये सब प्रॉब्लम्स होती हैं। लेकिन इसमें एक पॉइंट और समझने वाला है, अगर हम ये वाली अजम्पशन अज्यूम कर रहे हैं तो ओके, इसको डिस्क्लोज करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर हम किसी भी Accounting ईयर में फो-, चाहे वो, अ, किसी भी रीज़न करके हम अपना जो मेथड है वो चेंज करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल हमने पाँच साल तो यही मेथड अप्लाई किया, लेकिन छठे साल में आकर हम क्या करना चाहते हैं, हम ये अपना Accounting मेथड जो है वो कोई चेंज करना चाहते हैं, चाहे वो किसी की, अ, हमारे मान लो हमारी प्रेजेंटेशन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की अच्छी नहीं हो रही उसको इम्प्रूव करने के लिए, या फिर Accounting स्टैंडर्ड्स चेंज हो गए हैं उसके लिए, या फिर गवर्नमेंट का ही कोई ऑर्डर है उसके लिए, तो हमें वो Accounting मेथड अगर चेंज करना है तो जिस साल में हम वो मेथड चेंज करेंगे वो हमें डिस्क्लोज उस साल में करना पड़ेगा। हमने पहले ही पढ़ा था अजम्पशंस जो हैं हमारी तीन फंडामेंटल, उनको डिस्क्लोज करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर हम उन अजम्पशंस में कुछ चेंजेस करते हैं, हम उन अजम्पशंस को नहीं मानते, तो हमें फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में वो चीज़ शो करनी पड़ेगी, डिस्क्लोज करनी पड़ेगी। ऐसे ही इसमें जब भी जिस साल में हम Accounting जो मेथड्स हैं वो चेंज करने वाले हैं तो उसी साल हम वो मेथड और पहले प्रीवियस मेथड और आने वाले हम कौन सा मेथड अप्लाई करने वाले हैं वो दोनों जो है हमें डिस्क्लोज करने पड़ेंगे Accounting में, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में। तो ये था Consistency Consistency अजम्पशन। तो नेक्स्ट वीडियो में हम Accrual अजम्पशन के बारे में समझेंगे। अगर आपको ये कंसेप्ट बहुत अच्छे से समझ में आ रहे हो, मेरे एफर्ट्स आपको अच्छे लग रहे हो, तो please like my video and share this video and please subscribe my channel and press the bell icon button for more videos. Thank you.